हे गाइस, इस video में हम देखेंगे कि हम माइक्रोसॉफ्ट के अंदर एक न्यू अकाउंट कैसे बना सकते हैं। लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए, Microsoft Account बनाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल में सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट। उसके बाद ये माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट आ जाएगी, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और इसे ओपन कर लेना है। या फिर आप अपने ब्राउज़र में डायरेक्ट Microsoft dot com U R L लिख के भी इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। अब देखिए, वेबसाइट ओपन हो जाने के बाद राइट साइड में यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है साइन इन का, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब देखिए, जैसे कि आपको यहाँ पे न्यू अकाउंट बनाना है तो आपको यहाँ पे create वन के नाम से ये ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब देखिए, यहाँ पे आपको अकाउंट बनाने के लिए दो ऑप्शन मिलते हैं। पहले ऑप्शन में यदि आपके पास पहले से ही कोई ईमेल आईडी, जीमेल आईडी है तो ऐसे में आप उसका यूज करके भी यहाँ से अकाउंट बना सकते हैं। अब मान लीजिए आपके पास एक जीमेल आईडी है तो आप उसको डायरेक्ट यहाँ पे लिख दीजिए। लिखने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करके सेम उसी जीमेल आईडी से यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं। और जो दूसरा ऑप्शन है उसके अंदर आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट के अंदर ही एक नई ईमेल आईडी बनानी होगी। ओके, तो हम यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप जिस नेम से यहाँ पे ईमेल आईडी बनाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए लिख देता हूँ सी एस एल फिफ्टी सिक्स। उसके बाद देखिए सामने आपको यहाँ पे at the rate Outlook dot com लिखा हुआ मिलेगा। ओके, यदि आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, जिसके अंदर आपको Outlook डॉट इन और Hotmail डॉट कॉम के नाम से दो ऑप्शन और मिल जाते हैं। ओके, तो आप इनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए, मैंने यहाँ पे सी एस एल फिफ्टी सिक्स लिखा है, आप चाहें तो अपना नाम यहाँ पे लिख सकते हैं या फिर कोई और नाम भी लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए लिखा है। ओके, इतना कर देने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब देखिए, मेरे पास यहाँ पे ये एक एरर आया है। ओके, इसके अंदर बताया गया है कि मैंने जो ये सी एस एल फिफ्टी सिक्स लिखा है सेम इसी नाम से किसी और ने पहले ही यहाँ पे ईमेल आईडी बना रखी है। तो यदि आपके पास भी ऐसा ही एरर आता है तो आपको करना क्या है, आपको इस नाम को यहाँ से चेंज करना है या फिर इसके आगे कुछ नंबर लगा के दोबारा से टाइप करना है। तो चलिए मैं इसके आगे कुछ और नंबर लगा देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे दोबारा से नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब देखिए, ये जो नाम है इस नाम से पहले किसी ने भी ईमेल आईडी नहीं बना रखी थी, तो हम इस नाम से यहाँ पे ईमेल आईडी बना सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे आपको अपना जो पासवर्ड है वो यहाँ पे create करने के लिए बोला जाएगा। तो आपको अपना जो पासवर्ड है वो यहाँ से create करना है। और पासवर्ड के लिए मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपको मिनिमम आठ करेक्टर यहाँ पे लिखने हैं, जिसके अंदर कैपिटल स्मॉल लेटर होने चाहिए, स्पेशल लेटर होने चाहिए और नंबर होने चाहिए। यदि आपको नहीं पता है कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसे बनाते हैं तो उसके लिए इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक वेबसाइट का लिंक दूंगा। उस वेबसाइट पर जाके आप पता कर सकते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसे बना सकते हैं। ओके, तो आपको अपना जो पासवर्ड है वो यहाँ पे लिख देना है। पासवर्ड लिख देने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखना होता है। तो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिख देने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी होती है। यहाँ पे मेरे लिए इंडिया ऑटोमेटिक आ गई है। उसके बाद यहाँ से आपको अपनी बर्थ डेट सेलेक्ट करनी होती है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आपसे यहाँ पे एक वेरिफिकेशन करवाया जाएगा कि आप रोबोट हैं या फिर नहीं। तो आपको करना क्या है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट तरह के पजल मिल सकते हैं। ओके, जैसे कि मुझे यहाँ पे बताया गया है use the arrow to move the icon into the indicated orbit. Okay, यहाँ पे मुझे एक नंबर दिया गया है और यहाँ पे एक आइकन दिया गया है। अब मुझे करना क्या है, इस नंबर के सामने ये जो वाला आइकन है इसको यहाँ पे लेके आना है। ओके, उसके लिए हमें यहाँ पे दो एरो दिए गए हैं। तो आपको करना क्या है, आपको इन एरो का यूज करना है। ओके, इससे देखिए आइकन है ये चेंज होंगे और इनकी हेल्प से आप इन आइकन्स को सेट कर सकते हैं। अब देखिए ये जो नंबर है एक नंबर, इसके सामने मुझे ये वाला आइकन लेके आना है जो कि मैं लेके आ गया हूँ। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको सबमिट पे क्लिक करना है। और यदि आपके जो पजल है वो एक बार में सोल्व नहीं होती है तो आप बार बार इसको ट्राई कर सकते हैं। और नीचे आपको यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन भी दिया जाता है। तो यदि आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है पजल के अंदर तो आप रीसेट करके एक न्यू पजल दोबारा से स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है, आपको सबमिट पे क्लिक करना है। दरअसल आपको यहाँ पे पांच पजल सोल्व करने होंगे, सेम तरीका है। ओके, तो चलिए मैं जल्दी जल्दी ये कर लेता हूँ। ओके, तो मैंने जो है वेरिफिकेशन जो है वो कंप्लीट यहाँ पे कर लिया है। ओके, और वेरिफिकेशन कंप्लीट करने के बाद आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है। अब राइट साइड ऊपर कॉर्नर में देखिए आपको यहाँ पे आपका नाम मिल जाएगा, प्रोफाइल आइकन मिल जाएगी, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, माई Microsoft Account पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक नोट दिया जाता है। ओके, आपको इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है ओके पे, और यहाँ पे आपका जो Microsoft Account है वो यहाँ पे आपको दिखा दिया जाता है। ओके, तो इस तरह से आप एक Microsoft Account बना सकते हैं। तो आपको ये video कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस video में बस इतना ही, एक नए video में दोबारा से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।